दोस्तों जब बॉलिवड मुवीज में पॉपलर एक्टर्स और एक्टर्स दौरा पहने जाने वाले कॉस्ट्यूम की बात आती है तो हम में से ज्यादते लोग अक्सर उनके वाडरोब से काफी अट्रेक्ट होते हैं वो जो कपड़े पहनते हैं वो उनके कारेक्टर्स के साथ परफैक्टली मैच होता है और उनकी एक्सेसरी उनके कारेक्टर को अलग पहचान देती हैं कभी-कभी यही कास्ट्यूम ट्रेंट भी बन जाती हैं और फैन्स इस ट्रेंड को फालो करने में पीछे नहीं हटते हैं लेकिन क्या आपने ये कभी सोचा है कि फिल्म की शूटिंग के बाद इन चांदार आउटफिट्स या प्रॉप्स का क्या होता है वेल नहीं तो हम आपको बताते हैं कि ये आउटफिट्स या तो रियूज किये जाते हैं या फिर कई रियर केसिस में सेलिप्रिटी खुद ले लेते हैं लेकिन अक्सर ये कॉस्ट्यूम्स या आउटफिट्स आॉक्शन किये जाते हैं वेल यू वोंट बलीव बट ये सच है कि सेलिप्स के कॉस्चिम की निलामी होती है और लोग लाखों करोण उड़ा देते हैं सेलिप्स का आउटफिट्स को पाने के लिए आज हम आपको हमारे इस वीडियो में बताएंगे स्टास की कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो लाखों करोण रुपए में बेची गई थी आॉक्शन में तो चली वड़े स्टार्ट करते हैं नमर वन सल्मान खान का गाना जीने के हैं चार दिन, आज तक लोगों के जहन में ताजा है इस स्टाइब वेल आज तक की रिपोर्ट के मताबक सल्मान के इस टाफ़ल को नेलाम किया गया था और यू वोंट बलीव बट इसकी कीमत रिपोर्टेली एक लाख चालीस हजार रुपए हासल की गई थी कहा जाता है कि हौंग कांग के किसी सल्मान खान के फैन ने से खरीदा था निमर टू आमिर खान आमिर खान दोरा हिट फिल्म लगान में इस्तमाल किया गया भाला यानि कि बैट याद है आपको अगर आपने फिल्म देखी है तो इसे भुलाना इंपॉसिबल है वेल फिल्म के साथ आमिर के करेक्टर भून का भाला भी हिट रहा जी हाँ आज तक की रिपोर्ट की माने तो आमिर खान के बैट को निलाम किया गया था आमिर खान और लगान की पूरी टीम ने इस बैट पर साइन किया था और ये बैट रिपोर्टेली एक लाग पचास हजार रुपए में निलाम किया गया था नमर 3 मादूरी दिख्चित फिल्म देवदास में मादूरी दिख्चित की अदाओने सभी को मार डाला था संजेलीला बंसाली के फिल्म में जिस तरह सेट आलिशान होते हैं उसी तरह स्टास के आउटफिट भी कम एक्सपेंसिव नहीं होते खबरों के मताबिक मादूरी का सौंग मार डाला में पहना ग्रीन लेंगा निलामी में तीन करोड का बिका था वैल इससे पहले मादूरी दिख्चित ने फिल्म बेटा के गाने में धक धक करने लगा में जो पीली साड़ी पहनी थी उसे भला कौन भूल सकता है गाने के साथ साथ मादूरी की ये साड़ी भी हिट रही थी आज तक एक रिपोर्ट के मताबिक ये एक एक पीली साड़ी भी 80,000 रुपे में निलाम होई थी दूस्तों क्या हो जब एक सुपर स्टार ये सुपर स्टार का फैन निकले वेल हाँ ये हम इसी लिए कह रहे हैं क्योंकि आज तक की एक रिपोर्ट के मताबिक आमिर खान ने लेट लेजंडरी एक्टर शमी कपूर की फिल्म जंगली में पहनी जैकेट को खरीदा था आमिर खान ने जैकेट को रिपोर्टर ली 90,000 रुपे में खरीदा था ये जैकेट शमी कपूर ने गाना याहू में पहनी थी Meanwhile, let's tell you शमी साब की जैकेट के साथ इस कार भी यूज़ इन दे फिल्म वाज अल्सो आक्षिन फॉर वोपिंग अमाउंट अफ एक लाग पचास हजार रुपै Additionally, शमी साब की लास्ट अपेरंस अन बिग स्क्रीन वाज इन दे फिल्म रॉक स्टार और इस फिल्म में शमी साब ने एक शेहनाई बजाई थी Well, इस शेहनाई को बाद में सेल पर रखा गया था और ये चार करोड रुपै में बिकी थी Scorpio के एक रिपोर्ट के मताबिक प्रियंक चूपड़ा की यूनिक पिंक कलर की हील्स फ्रम क्रिश्टन लिटन भी निलाम हुई थी Well, रिपोर्टेडली इसे धाई लाख रुपै जमा हुए थे Actually, 2013 में यूनिसेफ के Save the Girl केमपें के लिए डोनेट किये गए थे ये पैसे Meanwhile, प्रियंका के आटोग्राफ की हुई एक ड्रेस भी रिपोर्टेडली फराखान के चैट शूपर पचास हजार रुपै में निलाम हुई थी Number 6, करीना कपूर करीना कपूर खान ने फिल्म हिरोईन में एक आटम नंबर किया था Well, सौंग हलकट जवानी के साथ साथ उनकी साड़ी का लोग भी खूब ट्रेंड हुआ था और रिपोर्टेली मार्केट में साड़ी के डिमांड भी खूब बढ़ी थी Well, according to आज तक इस साड़ी को मनेश मलहुतरा ने डिजाइन किया था And letter on इस साड़ी को चैरिटी के लिए सैल किया गया था Number 8, एशुरिया रायबच्चन और रजनी कांथ एक रिपोर्ट के मताबक एशुरिया रजनी कांथ के फिल्म रोबार्ट में इस्तमाल किये गए एक्सपेंसिव कॉस्चुम्स भी निलाम किये गए थे और आक्शन के बाद पूरा पैसा चैरिटी में दे दिया गया था Number 9, एक्षे कुमार फिल्म Oh My God में अक्षे कुमार का पहना हुआ सूट 15 लाख रुपए में निलाम हुआ था और इन पैसों को एजुकेशन इंस्टिटीशन को डोनेट कर दिया गया था Well, recently अक्षे कुमार अनौंच दिस न्यूस अन ट्विटर and also told the people for contribution Number 10, शारुकान Well, ये आक्षे किसी फिल्म से तालुक नहीं रखता लेकिन 2017 में शारुकान की डूडल आर्ट काफी चर्चा में थी रिपोर्टेली बात में बताया गया कि उस आर्ट पर सिर्फ S.R.K के सिगनेचर थी लेकिन वो आर्ट वर्क उनके किसी फैन का था बट इंडियन एक्सप्रेस के एक रिपोर्ट के मताबिक शारुकान के फैन ने ये आर्ट दो लाक रुपए में बाय की थी Well, all in all, इस एक बात तो साफ है कि फिल्म मेकिंग में कॉस्ट्यूम प्लेज अ वेरी बिग रोल सलिप्स के लिए तो फैन्स की दिवान की खूब देखी थी लेकिन उनकी कॉस्ट्यूम एटायर के लिए भी बूली लगाना ये काफ़ी सर्प्राइजिंग था तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट करकर जरूर बता है